बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा सात का विज्ञान विषय का अध्याय तेरह, गति एवं समय। बच्चों, इस पाठ को पिछले वीडियो में हमने कंप्लीट कर लिया था और हमने ये अच्छे से समझ लिया था कि गति क्या होती है, चाल क्या होती है, इसी के साथ साथ गति और चाल का मापन किस प्रकार से किया जाता है। बच्चों, हमने ये भी समझा था कि किसी वस्तु का दूरी समय ग्राफ किस प्रकार से तैयार किया जाता है। बच्चों, इस भाग में करेंगे हम इस पाठ के अभ्यास प्रश्न जो कि हमारी पाठ्य पुस्तिका में दिए गए हैं। तो बच्चों, जल्दी से अपने कॉपी और पेन लेकर तैयार हो जाइए। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है बच्चों कि निम्नलिखित गतियों का वर्गीकरण सरल रेखा के अनुदिश, वर्तुल तथा दोलन गति में कीजिए। बच्चों, यहाँ पर हमें जो है अलग अलग गतियाँ दी गई है और हमें बताना है कि ये जो गति है सरल रेखा के अनुदिश है, वर्तुल है या दोलन गति है। तो सबसे पहले दिया है बच्चों हमें दौड़ते समय आपके हाथों की गति। तो बच्चों, जब भी हम दौड़ते हैं तो हमारे हाथ क्या करते हैं, आगे पीछे गति करते हैं। तो कौन सी गति हो जाएगी इसमें? दोलन गति हो जाएगी। नेक्स्ट है बच्चों, सीधी सड़क पर गाड़ी को खींचते घोड़े की गति। तो बच्चों, ये घोड़ा क्या कर रहा है, सीधी सड़क पर चल रहा है। तो कौन सी गति हो जाएगी यहाँ पर? सरल रेखा के अनुदिश गति हो जाएगी। नेक्स्ट है बच्चों, मैरी गो राउंड झूले में बच्चे की गति। तो बच्चों, ये जो मैरी गो राउंड झूला है ये कैसे गति करता है? गोल गोल गति करता है। तो कौन सी गति होगी इसमें? इसमें हो जाएगी बच्चों वर्तुल गति। नेक्स्ट है सीसॉ झूले पर बच्चे की गति। सीसॉ झूला क्या करता है बच्चों? इस तरह से ऊपर नीचे गति करता है। तो कौन सी गति होगी इसमें? दोलन गति हो जाएगी। नेक्स्ट है विद्युत घंटी के हथौड़े की गति। तो बच्चों, जो विद्युत घंटी होती है उसमें भी हथौड़ा क्या करता है, अपनी माध्य स्थिति से विचलित होता है। तो वहां पर भी कौन सी गति आ जाएगी? दोलन गति आ जाएगी। नेक्स्ट है सीधे पुल पर रेलगाड़ी की गति। तो बच्चों, रेलगाड़ी क्या कर रही है? सीधे सीधे सरल रेखा में गति कर रही है। तो इसमें भी कौन सी गति हो जाएगी? सरल रेखा के अनुदिश गति। तो बच्चों, ये वाला जो हमारा प्रश्न है ये कंप्लीट हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो बच्चों, ये जो हमें कथन दिए गए हैं इनमें से हमें गलत कथन की पहचान करनी है। तो पहला कथन दिया है बच्चों, समय का मूल मात्रक सेकंड है। तो बच्चों, ये कथन कैसा है? बिल्कुल सही है। समय का मूल मात्रक क्या होता है? सेकंड होता है। नेक्स्ट है प्रत्येक वस्तु नियत चाल से गति करती है, नहीं करती है बच्चों। हर वस्तु की चाल जो क्या हो सकती है? परिवर्तित हो सकती है। कभी चाल अधिक हो सकती है, कभी कम हो सकती है, हमेशा नियत नहीं रहती है। तो ये कथन कैसा हो जाएगा यहाँ पर? गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है दो शहरों के बीच की दूरियां किलोमीटर में मापी जाती है। तो ये कथन क्या है बच्चों? बिल्कुल सही है, क्योंकि शहरों की जो दूरियां हैं वो अधिक लंबाई की है, तो इसीलिए हम इसे किसमें मापते हैं? किलोमीटर में मापते हैं। नेक्स्ट है किसी भी दिए गए लोलक का आवर्तकाल नियत नहीं होता है। तो बच्चों, हमने पढ़ा था कि लोलक का आवर्तकाल कैसा होता है? नियत होता है। तो ये कथन कैसा हो जाएगा? गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है, रेलगाड़ी की चाल मीटर प्रति आवर में व्यक्त की जाती है, नहीं की जाती बच्चों, किसमें व्यक्त करते हैं? किलोमीटर प्रति आवर में व्यक्त करते हैं। तो ये कथन भी क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। तो बच्चों यहाँ पर ख, ग और च ये तीनों कथन कैसे हैं? सही नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, कोई सरल लोलक 20 दोलन पूरे करने में 32 सेकंड लेता है, लोलक का आवर्तकाल क्या है? तो बच्चों यहाँ पर हमें क्या दिया गया है? दोलनों की संख्या दी गई है और समय दिया गया है। तो हम आवर्तकाल जो है वो आसानी से ज्ञात कर सकते हैं बच्चों। आवर्तकाल क्या होता है? लिया गया समय बटा दोलनों की संख्या। तो यहाँ पर हमें दोलनों की संख्या कितनी दी है? 20 दी है और समय कितना दिया है? 32 सेकंड। तो हम क्या लिखेंगे बच्चों? 32 बटा बीस। और जब हम इसे हल करेंगे तो हमें उत्तर प्राप्त हो जाएगा एक दशमलव छः सेकंड। क्या हो जाएगा? इस लोलक का आवर्तकाल हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, दो स्टेशनों के बीच की दूरी कितनी है बच्चों? 240 किलोमीटर है। कोई रेलगाड़ी इस दूरी को तय करने में चार घंटे लेती है। रेलगाड़ी की चाल परिकलित कीजिए। तो बच्चों चाल जो है वो हम आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। क्या होती है? चाल बराबर दूरी बटा समय। तो दूरी हमें दी गई है कितनी? 240 किलोमीटर और समय दिया गया है चार घंटे। तो चाल हो जाएगी दूरी बटा समय। तो हम क्या लिखेंगे? 240 बटा चार। तो हमें रेलगाड़ी की चाल प्राप्त हो जाएगी। कितनी होगी बच्चों? 60 किलोमीटर प्रति घंटा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी कार के पथ मापी का 8:30 AM पर पाठ्यांक कितना है? सत्तावन हजार तीन सौ इक्कीस किलोमीटर है। यदि 8:50 AM पर पथ मापी का पाठ्यांक परिवर्तित होकर सत्तावन हजार तीन सौ छत्तीस किलोमीटर हो जाता है तो कार द्वारा चली गई दूरी कितनी है? कार की चाल किलोमीटर प्रति मिनट में परिकलित कीजिए। इस चाल को किलोमीटर प्रति आवर में भी व्यक्त कीजिए। तो बच्चों यहाँ पर हमें तीन चीज़ें ज्ञात करनी है। सबसे पहले हमें क्या बताना है कि इस कार के द्वारा चली गई दूरी कितनी है। इसके अलावा हमें इसकी चाल भी ज्ञात करनी है। तो बच्चों यहाँ पर हमें दिया गया है कि 8:30 AM पर पथमापी का पाठ्यांक कितना है? सत्तावन हजार तीन सौ इक्कीस है। और 8:50 AM पर कितना हो गया बच्चों? इसका पाठ्यांक हो गया सत्तावन हजार तीन सौ छत्तीस। तो कितनी दूरी तय की है ये हम आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। क्या करेंगे हम? सत्तावन हजार तीन सौ छत्तीस में से जब हम सत्तावन हजार तीन सौ इक्कीस को घटाएंगे तो हमें दूरी मिल जाएगी कितनी हो गई बच्चों? पंद्रह किलोमीटर। अब समय भी हमें पता है यहाँ पर कि आठ पचास से आठ तीस से आठ पचास तक के बीच का समय कितना हो गया बच्चों? यहाँ पर ये हो गया बीस मिनट हो गया। तो चाल हम यहाँ पर आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। कैसे करेंगे बच्चों? चाल क्या होती है? चाल होती है दूरी बटा समय। तो यहाँ पर हमें दूरी दी गई है पंद्रह किलोमीटर और समय दिया गया है कितना? बीस मिनट। तो जब हम पंद्रह बटा बीस करेंगे तो हमें जो है चाल प्राप्त हो जाएगी जीरो दशमलव सात पाँच किलोमीटर प्रति मिनट। अब ये चाल हमें किसमें मिली है? किलोमीटर प्रति मिनट में, जबकि हमें जो है किलोमीटर प्रति आवर में भी इस चाल को ज्ञात करना है। तो क्या करेंगे बच्चों हम, ये जो 20 मिनट है इसे हम आवर यानी कि घंटे में चेंज कर लेंगे। कैसे करेंगे हम, इस 20 में हम 60 का भाग देंगे तो क्या आ जाएगा, एक बटा तीन आवर हमें समय प्राप्त हो जाएगा। अब इसके द्वारा हम चाल ज्ञात कर लेंगे। तो फिर से हम क्या करेंगे, चाल बराबर दूरी बटा समय। तो दूरी हमें दी गई है 15 किलोमीटर और समय हमारा कितना है बच्चों यहाँ पर एक बटा तीन आवर। तो ये जो तीन है ये ऊपर चला जाएगा और जब हम पंद्रह को तीन से इंटू करेंगे तो क्या उत्तर आ जाएगा बच्चों, 45 किलोमीटर प्रति आवर। तो हम क्या कह सकते हैं यहाँ पर कि ये जो कार है ये हर घंटे में कितना चल रही है, 45 किलोमीटर की चाल से गति कर रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, सलमा अपने घर से साइकिल पर विद्यालय पहुंचने में 15 मिनट लेती है। यदि साइकिल की चाल कितनी है, 2 मीटर प्रति सेकंड है, तो घर से विद्यालय की दूरी परिकलित कीजिए। क्या निकालना है बच्चों, यहाँ पर हमें दूरी ज्ञात करनी है। क्या दिया गया है हमें कि सलमा द्वारा घर से विद्यालय पहुंचने में लिया गया समय कितना दिया गया है, 15 मिनट दिया गया है। बच्चों इस मिनट को हमने किसमें बदल लिया है, सेकंड में बदल लिया है। क्यों बदला है बच्चों, क्योंकि जो हमें चाल दी है वो किसमें दी गई है, मीटर प्रति सेकंड में। तो यहाँ पर हमें ध्यान रखना है कि मात्रक जो है वो हमारे समान होने चाहिए। तो इसलिए हमने क्या करा, इस पंद्रह को जब हम साठ से इंटू करेंगे, क्यों कर रहे हैं बच्चों हम यहाँ पर इंटू, क्योंकि सेकंड कितने हैं एक मिनट में, साठ सेकंड होते हैं। तो यहाँ पर हमने मिनट को सेकंड में बदल लिया तो कितने आ गए बच्चों, 900 सेकंड हो गए। अब यहाँ पर हमें साइकिल की चाल भी दी गई है दो मीटर प्रति सेकंड। तो बच्चों अब हम आसानी से यहाँ पर दूरी ज्ञात कर सकते हैं। दूरी क्या हो जाएगी, चाल इंटू समय। तो हम दो को 900 से इंटू कर देंगे तो क्या मिल जाएगा हमें, 1800 मीटर जो है वो दूरी हमें प्राप्त हो जाएगी। अब हम इस दूरी को किलोमीटर में चेंज करेंगे। तो बच्चों हमें पता है कि जो 1000 मीटर होते हैं किसके बराबर होते हैं, एक किलोमीटर के बराबर होते हैं। इसी प्रकार बच्चों एक मीटर जो है वो क्या हो जाएगा, एक बटा हज़ार किलोमीटर। और 1800 मीटर जो है वो कितने किलोमीटर के बराबर हो जाएंगे, एक बटा एक हज़ार इंटू अट्ठारह सौ किलोमीटर। तो क्या उत्तर प्राप्त हो जाएगा बच्चों हमें, एक पॉइंट आठ किलोमीटर। तो सलमा के घर से विद्यालय की दूरी कितनी है, एक पॉइंट आठ किलोमीटर है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित स्थितियों में गति के दूरी समय ग्राफ की आकृति दर्शाइए। बच्चों यहाँ पर हमें स्थिति दी गई है और हमें इसका दूरी समय ग्राफ दर्शाना है। तो पहली स्थिति है नियत चाल से गति करती चाल। तो बच्चों इसका ग्राफ क्या होगा, कुछ इस प्रकार का होगा। यहाँ पर जो है एक्स अक्ष पर हमने समय दर्शाया है और वाई अक्ष पर हमने दूरी दर्शाई है। तो ये जो ग्राफ है ये हमें एक सरल रेखा के रूप में प्राप्त होगा, क्योंकि कार की जो चाल है वो कैसी है बच्चों, नियत चाल है, तो इसीलिए एक सरल रेखा के रूप में ग्राफ हमें प्राप्त होगा। दूसरी स्थिति है सड़क के किनारे खड़ी कोई कार। तो बच्चों यहाँ पर कार क्या है, खड़ी है, गति नहीं कर रही है, यानी कि समय तो यहाँ पर बढ़ रहा है लेकिन दूरी जो है वो हमेशा समान ही है, दूरी नहीं बढ़ रही है क्योंकि कार जो है वो स्थिर है, रुकी हुई है। तो इसका जो ग्राफ है वो हमें कुछ इस तरह का प्राप्त होगा। एक्स अक्ष पर समय है, देखिए समय जो है वो बढ़ रहा है लेकिन दूरी जो है वो नहीं बढ़ रही है, दूरी इसमें हमेशा एक ही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, निम्नलिखित में से कौन सा संबंध सही है? यहाँ पर बच्चों हमें चाल, दूरी और समय में जो है कुछ संबंध दिए गए हैं, तो कौन सा संबंध यहाँ पर सही है बच्चों, ये आप आप आसानी से बता सकते हैं। कौन सा संबंध सही है बच्चों? चाल बराबर दूरी बटा समय, ये जो संबंध है ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है चाल का मूल मात्रक है, क्या होता है बच्चों चाल का मूल मात्रक? मीटर प्रति सेकंड। तो यहाँ पर जो है ये घ जो विकल्प है ये यहाँ पर सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट है कोई कार 40 किलोमीटर प्रति आवर की चाल से 15 मिनट चलती है, इसके पश्चात वह 60 किलोमीटर प्रति आवर की चाल से 15 मिनट चलती है, कार द्वारा तय की गई दूरी होगी। तो बच्चों इस सवाल को हम हल करके देखते हैं कि इसका उत्तर क्या आएगा। तो कैसे हल करेंगे बच्चों हम? सबसे पहले हमें दिया गया है कि जब कार की चाल कितनी है, 40 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो यहाँ पर हमें क्या दिया गया है बच्चों, इसके द्वारा लिया गया समय है 15 मिनट। इस मिनट को हम किसमें बदल लेंगे, घंटे में बदल लेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमें चाल किसमें दी गई है, किलोमीटर प्रति घंटा में दी गई है। तो इस 15 मिनट को जब हम घंटे में चेंज करेंगे तो क्या कर देंगे हम, 15 बटा साठ, तो क्या मिल जाएगा हमें, 0.25 आवर मिल जाएगा। अब हमें निकालना है बच्चों इस कार के द्वारा तय की गई दूरी। तो दूरी के लिए हम क्या करेंगे, चाल को समय से इंटू कर देंगे, तो 40 इंटू ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, तो कितनी आ जाएगी दूरी, 10 किलोमीटर दूरी हमें प्राप्त हो जाएगी। यानी कि जब कार की चाल कितनी थी, 40 किलोमीटर प्रति घंटा थी, तो 15 मिनट में उसने कितनी दूरी तय की, 10 किलोमीटर की दूरी तय कर ली। अब क्या हुआ, कार की चाल परिवर्तित हो गई, कितनी हो गई, 60 किलोमीटर प्रति आवर हो गई, और समय जो है वो कितना ही था, 15 मिनट ही था। इस 15 मिनट को हमने क्या किया, घंटे में बदल लिया। अब हम इसके द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात करेंगे, तो फिर हम क्या करेंगे, चाल कितनी है, 60 है, और समय कितना दिया गया है, 0.25, तो क्या आ जाएगा बच्चों, 15 किलोमीटर की दूरी जो है वो इसके द्वारा तय की गई। यानी कि पहले इसने 10 किलोमीटर की दूरी तय की, बाद में इसने 15 किलोमीटर की दूरी तय की। तो इस कार के द्वारा तय की गई कुल दूरी कितनी हो जाएगी बच्चों, 10 प्लस 15, 25 किलोमीटर। तो क्या उत्तर हो जाएगा इसका, 25 किलोमीटर जो है वो इस कार के द्वारा तय की गई दूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, चित्र में दो वाहनों ए तथा बी की गति के दूरी समय ग्राफ दर्शाए गए हैं। इनमें से कौन सा वाहन अपेक्षाकृत तीव्र गति से चल रहा है? बच्चों, यहाँ पर हमें बताना है कि किस वाहन की चाल अधिक है। कुछ इस तरह का ग्राफ जो है वो हमें दिया गया है। तो बच्चों, यहाँ पर इस ग्राफ को देखकर हम बता सकते हैं कि जो वाहन ए है, इसकी चाल क्या है? तीव्र है, ये अधिक तेजी से चल रहा है। बच्चों देखिए कि मान लीजिए यदि हम बात करें इस समय की, तो इस समय पर वाहन बी के द्वारा तय की गई दूरी इतनी है, जबकि वाहन ए के द्वारा तय की गई दूरी कितनी है? ये अधिक है। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि वाहन ए की गति वाहन बी से अधिक है। क्यों अधिक है? क्योंकि वाहन ए के द्वारा किसी समय पर तय की गई दूरी वाहन बी से अधिक है। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि वाहन बी ने इतनी दूरी तय की है, जबकि वाहन ए ने इतनी अधिक दूरी तय की है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित दूरी समय ग्राफों में से कौन उस ट्रक की गति को दर्शाता है जिसमें उसकी चाल नियत नहीं है? बच्चों, यहाँ पर जो है हमें चार ग्राफ दिए गए हैं और हमें बताना है कि कौन सा ऐसा ग्राफ है जिसमें ट्रक की चाल जो है वो नियत नहीं है। तो सबसे पहला देखते हैं बच्चों हम कि यहाँ पर देखिए ग्राफ जो है एक सरल रेखा के रूप में हमें प्राप्त हो रहा है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ट्रक की चाल कैसी है? नियत है। दूसरा ग्राफ है बच्चों यहाँ पर कि जो समय बढ़ रहा है लेकिन दूरी नहीं बढ़ रही है, यानी कि ट्रक जो है वो स्थिर अवस्था में है, गति नहीं कर रहा है। और यदि हम बात करें बच्चों इस ग्राफ की, तो इसमें देखिए ग्राफ जो है एक सरल रेखा के रूप में हमें प्राप्त नहीं हो रहा है, परवलय की आकृति में प्राप्त हो रहा है। तो हम क्या कहेंगे कि ये जो ग्राफ है इसके अंदर ट्रक की जो चाल है वो नियत नहीं है। और जो आगे वाला ग्राफ है इसमें भी क्या है बच्चों, एक सरल रेखा हमें मिल रही है, तो यहाँ पर ट्रक की चाल नियत है। तो कौन सा ग्राफ हो जाएगा इसमें? जो ग्राफ थर्ड है, तीसरे नंबर का जो ग्राफ है उसके अंदर ट्रक की चाल नियत नहीं है। तो बच्चों यहाँ पर हमारे अभ्यास प्रश्न कंप्लीट होते हैं। मुझे उम्मीद है कि इन अभ्यास प्रश्नों को आपने अच्छे से समझा होगा और अपनी कॉपी में नोट भी कर लिया होगा। तो बच्चों मिलेंगे हम अगले वीडियो में अगले पार्ट के साथ। तब तक आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।